हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई जैनल पीके अलक्टेगरी कैस आप सभी आई होप आप सभी ठीक ठाक होंगे तंदरुस्त होंगे और आने वाले एकजाम की बैटर तरीके से त्यारी कर रहे होंगे तो देखिए फरेंड जैसा कि मैंने आपको प्रिविश वीडियो में ब कर्क की ऐदी बात करूं तो 45 नंबर वाकैंसी कर्लर की रखी गई है अपकी बार जो है जो नोटिफिक्स जारी किया गया है कर शेटर आंविवर्श्ति के यदि मैं चेजमेंट पर बात करूं तो चेजमेंट बहुत ही अच्छा किया गया है अपकी बार तो सलेवस में बहुत बड़ा चेंज अपकी बार किया गया है और अपकी बार फीस में भी चेजमेंट किया गया है तो इसके सलेवस के बारे में यदि मैं बात कुरूं फ्रेंड तो सलेवस यह आप देख सकते हैं अब की बार सलेवस आपका अच्छे से मेंसन किया गया है यह आप देख सकते हैं कलर का सलेवस आप स्क्रीन पर देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट में आपको 30 नमर और पोइं क्राइटिरिया यह आप देख सकते हैं 50 यदि आपके 50 यह आप देख सकते हैं 50 प्रसेंट 50 प्रसेंट से आपके कम वार्ज है तो आपको यह आप देख सकते हैं फ्रेंड मैट्रिक लेशन में तो आपको 2 मिलेंगे और प्लस टू में भी आपको 2 मिलेंगा ग्रेजवेशन में ठूंगे 50 से 60 परसंट के भीज में आप criteria देख सकते हैं point का और उस सिच्टी परसेंट से अधी कहीं आप देख सकते हैं friend देख लीजेेगा पढ़ लीजेगा और यह आपका फेजमन में typing टेस्ट आप यह आप देख सकते हैं typing test in English तो फेजमन में आपका टाइपिंग टेस्ट रहने वाला है टाइपिंग टेस्ट में किस तरह से आपको अंक दी जाने वाले हैं इसका वीडियो जल्द ही अपलोड किया जाएगा और आपको डिटेल सारे की सारी अच्छे से समझाई जाएगी फेज 2 में आपका एफ्टी टेस्ट रखा गया है एफ्टी टेस्ट में बहुत बड़ा चेजमेंट किया गया है जो की बहुत बड़ी बात है तो यह आप देख सकते हैं फ्रेंड यह आपकी बार हिंदी को जो है जोड़ दिया गया है और इंगलिस तो आपकी पहली भी आती अपकी बार भी आएगी तो यह आप देख सकते हैं और अपकी बार जो आपका एक्जाम होने वाला है यह आप देख सकते हैं बाइ लेंग्विज आपका एक्जाम होने वाला है हाँ यह आप देख सकते हैं हिंदी एंड इंग्लिस में आपका वेपर होने वाला है यह आप दे टेख लिजीएगा को आप 20 और सस्य थे एक आपका यह बात कर उने वाला है और इसमें पिशली बार जो अimar यह तो वैल अब की बार इसमें बहुत ही बड़ा बदलाव चेजमेंट कर दिया गया है अब की बार जो मार्स आपके रखे गए हैं वो सिर्फ एट रखे गए हैं 20 में से अब आग गया था ये जूनियर जेई का सीविल एंड इलेक्रिकल का क्रैटेरिया सेलेक्शन का जी तो यह आप देख लिजी है तो आपको मोटा मोटी जो जानकारी देनी थी वो मैंने दे दी है तो आगे मिलते हैं एक next वीडियो और एक big update के साथ new update के साथ धन्यवाद दोस्तों जैहिन जैफार